नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, bihar में एनडीए ने बढ़त हासिल कर ली है और सीट शेयरिंग का ऐलान भी कर दिया है और महागठबंधन एक बार फिर से पीछे रह गया है। तो ऐसे में अब सवाल खड़ा होता है कि आखिर महागठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर पेच कहां पर फंसा हुआ है और पेच ऐसा कैसे फंसा हुआ है कि सुलझने का नाम नहीं ले रहा है। तो आज हम इसी सियासी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट अरुण पांडे जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
बहुत धन्यवाद आपको भी।
जी अरुण जी, जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि bihar में एनडीए ने बढ़त हासिल कर ली है और सीट शेयरिंग का ऐलान भी कर दिया है और महागठबंधन एक बार फिर से पीछे रह गया है। वजह क्या है, क्यों नहीं अब तक सीट शेयरिंग को लेकर पेच सुलझा है यहाँ पे?
नहीं ये एनडीए ने तो न सिर्फ सीट शेयरिंग कर ली, सीट फाइनल कर दिया, बल्कि Live Cities ने तो एनडीए के संभावित नहीं 99 परसेंट जो कैंडिडेट होंगे उनकी सूची भी आपने जारी कर दी, बता दिया अपने व्यूअर्स को कि एनडीए की जो खास करके nitish kumar की जो सीटें हैं 16, उसमें 15 का तो आपने नाम ऐलान कर दिया।
हम्म, जी। हम्म, हम्म।
एक सिर्फ अभी आपने पाठकों को, व्यूअर्स को जहानाबाद को सीट को लेकर अभी उलझा रखा है, क्या वो पिता पुत्र होगा या राहुल शर्मा होंगे, यही तो बाकी है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
अब रही बात, आपने ठीक ही अपनी भूमिका में जो कहा कि सब कुछ तय हो गया था, तय हो भी गया है। आपने महागठबंधन में राजद के भी अतिसंख्य उम्मीदवारों का की जानकारी आपने अपने व्यूअर्स को दे रखी है, सीट टू सीट आपने बता दिया है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल आपने बताया है तफसील से।
हाँ, तो अभी तो Live Cities तो इसमें आगे है और सबकी निगाह यही है कि इलेक्शन कमीशन ने पूरे देश भर के लिए चुनाव कार्यक्रम को आज ही देखिए, फर्स्ट फेज के लिए आज नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
जी।
ये bihar में जो 4 सीटें हैं उनके लिए नामांकन प्रक्रिया से शुरू आज तो 20 मार्च को ही अधिसूचना जारी होनी है।
हम्म।
लेकिन दोनों महागठबंधन ने किसी ने अभी पहलवान की घोषणा नहीं की है और एनडीए थोड़ा आगे है, मीडिया भी आगे है कि मीडिया ही बता रहा है, अभी पार्टियां नहीं बताई, आधिकारिक सूची नहीं आई है।
बिल्कुल बढ़त हासिल कर ली।
महागठबंधन में भी 4-5 सीटों के लिए देखिए, सीटों की संख्या को लेकर अभी भी वहाँ पेंच है।
हम्म।
पेंच है कि वो सीपीआई पहले जो सीट चाहती थी तो लगभग बात हो गई थी कि वाम दल 5 सीट में सिमटेगा, उसमें 2 सीट सीपीआई की होगी, 2 माले की होगी, 1 सीपीएम का होगा।
हम्म, हम्म।
अब वो घट, संख्या घटकर 3 होने जा रही है।
तीन होने जा रही है।
हाँ, और 3 में है कि जो अब तक मधुबनी और बेगूसराय सीट पर जो सीपीआई की दावेदारी थी या एक मन बना चुका था, संख्या तो और अधिक मांग रहा था, लेकिन मेरी पक्की जानकारी है कि जो सीपीआई के राज्य सचिव हैं राम नरेश पांडे जी ने, उन्होंने खुद की दावेदारी छोड़ दी मधुबनी को लेकर।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और पार्टी में जो उनके यहाँ जिला अध्यक्ष थे मिथिलेश झा, वो चाहते थे कि उनको टिकट मिले, लेकिन लालू जी ने तो फातमी से फाइनल कर दिया डील, और वो आए जदयू छोड़कर आए और उनकी सीट, हाँ अलीफा उनकी सीट मधुबनी से पक्की हो गई, घोषणा बाकी है।
हम्म हम्म अली अशरफ फातमी जी। हम्म।
अब बेगूसराय सीट को लेकर जो आपने न्यू क्यों नहीं घोषणा हो रही है, इसका मेन कारण ये है कि बेगूसराय सीट पर सीपीआई की, वो कहते हैं कि कभी bihar में लेनिनग्राद कहते थे उसको, और सीपीआई यदि बेगूसराय नहीं लड़ेगी तो क्या वो पटना साहिब लड़ेगी?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म जी।
तो वो सीट इसी तरह की है।
हम्म।
कई बार वहाँ सीपीआई के सांसद हुए हैं, दूसरे दल के भी हुए हैं।
हम्म।
अब वहाँ अभी उस सीट में Congress भी पिछली बार जो Kanhaiya Kumar कैंडिडेट थे वहाँ, आप हाँ कैंडिडेट थे, और आपने वो चर्चा भी की थी कि पिछली बार तो पूरे देश भर के लिए बेगूसराय एक हॉट सीट हो गई थी।
हम्म हम्म। जो सीपीआई के कैंडिडेट थे जी। हम्म। बिल्कुल।
खैर वहाँ गिरिराज सिंह ने चार लाख से अधिक वोट से पछाड़ दिया Kanhaiya Kumar को।
हम्म। हम्म।
अब वो इस बार Congress में है तो Congress की नाक वहाँ लगी है कि भाई Kanhaiya Kumar को हम बेगूसराय से दिलावें, और लालू प्रसाद जी ने साफ मना कर दिया है कि भाई दो सीट तो आप बात मत कीजिए, कटिहार और बेगूसराय, ये दोनों Congress को हम नहीं देंगे।
बिल्कुल जी। हम्म। हम्म। अच्छा। मतलब कि Lalu Yadav अड़ गए हैं दो सीटों को लेकर और वो दो सीट है कटिहार और बेगूसराय।
हाँ, और कटिहार को लेकर वहाँ पूर्व केंद्रीय मंत्री कटिहार से कई बार सांसद रहे तारिक अनवर को लेकर Congress की भी वहाँ नाक फंसी है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अब वो जो लालू प्रसाद का तेवर है, देखिए एक नया नाम वहाँ आ गया है।
हम्म।
एक तो पहले चर्चा भी आपने अपने व्यूअर्स को बताया था कि कटिहार से एक दावेदार हैं राजद के, वो हैं डॉक्टर अशफाक करीम, जो राज्यसभा में उनका <coughs> उनकी मेमोरी अभी समाप्त हो रही है, और वहाँ से लालू जी ने उनको भरोसा दिलाया था कि चुनाव तैयारी करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म हम्म।
अब एक नया नाम आ गया है अभी वो कि मुकेश सहनी फिर यदि इधर आते हैं तो कटिहार सीट उन्हें मिल सकती है।
जी। हम्म हम्म।
तो कटिहार और बेगूसराय दो ऐसी सीट अभी है जो मुख्य रूप से इन्हीं दो सीट को लेकर Congress, सीपीआई और ये राजद, तो अब यही सिर्फ है, बाकी सब जगह का सीट कैंडिडेट अब उस स्थिति में Congress को कोई नौ सीट नहीं मिलने जा रहा है, वो पाँच छः सीट पर ही नहीं, नौ भी नहीं मिलेगा।
जी। हम्म। राजद। हम्म। हम्म। हम्म नौ भी नहीं मिलेगा Congress को।
अब तो नौ भी सीट नहीं मिलेगी जो इसलिए आपने देखा नहीं, अब जैसे पुण्य नहीं, ग्यारह तो कभी मांग हो रही थी, मांग तो पंद्रह भी हो रही थी, लेकिन पंद्रह यदि Congress ही लड़ेगी तो फिर वही हालत हो जाएगा जो असेंबली चुनाव में हुआ था।
जी। ग्यारह की बात हो रही थी यहाँ पर, आप कह रहे हैं नौ भी नहीं। मांग हो रही थी जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
असेंबली चुनाव में तो अंततः राजद को अपनी भूल समझ में आई कि हम यदि Congress को इतनी अधिक सीट न दिए होते तो खुद का अकेले बहुमत में आ जाता।
हम्म।
फिर वो गलती अभी तो जीतने के लिए लड़ना है कि सिर्फ लड़ने के लिए लड़ना है। तो इस बार लालू प्रसाद कुछ इसी ढंग से अपनी पूरी तैयारी कर रहे हैं और सीट टू सीट तो उनको हर कंस्टिट्यूंसी की समझ है।
हम्म। हम्म।
तो फातमी को भी जो मधुबनी में उन्होंने ओके किया है, वो कारण है। और आज देखिए अभी देर रात कल पप्पू यादव ने लालू प्रसाद हाँ,
कारण जी। हम्म। उस पे उस पे हम आएंगे। क्या लगता है अरुण जी, आपने अभी जिक्र कर दिया कि देर रात मुलाकात हुई पप्पू यादव की लालू यादव से भी और तेजस्वी यादव से भी, वजह क्या है इस मुलाकात के पीछे की?
ये मुलाकात सिर्फ पूर्णिया से इस अब तो अभी आप व्यूअर्स को बता चुकी हैं कि pappu yadav mahagathbandhan से कैंडिडेट हो सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और एक डिप्लोमेसी जिसको कहिए, पप्पू यादव ने कल रात भेंट की लालू प्रसाद से और तेजस्वी से, एक को अभिभावक तुल्य पिता तुल्य कहा, दूसरे को भाई कहा, और फिर वो सारी बातें सुनाई जो लालू प्रसाद का भी चुनावी लक्ष्य है कि हम यहाँ सभी चालीस सीट जीतना और एनडीए को हराना, हाँ एनडीए को हराना, तो सारी बात की।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल जी। हम्म, हम्म। भाजपा को धूल चटाना, जी, जी, जी।
और वहाँ अभी भी मैं भी मानता हूँ कि पूर्णिया में महागठबंधन से पप्पू यादव से कोई तुलना में कोई दूसरा सशक्त उम्मीदवार भी नहीं दिखता है।
हम्म।
तो ये लड़ना है तो स्वाभाविक रूप से पप्पू यादव की तो अब तो बात ही मैं भी मानता हूँ कि बन गई है।
हम्म, हम्म, हम्म। बन गई है जी, डील लॉक हो गई है, टिक लग गया है जी।
हाँ हाँ वो बिल्कुल, हाँ हाँ टिक लग गया है। और पप्पू यादव से दूसरा कोई सशक्त कैंडिडेट वहाँ मुझे दिखता भी नहीं है कि महागठबंधन का दूसरा जो होगा।
हम्म। हम्म।
पप्पू यादव की एक अपनी ज़मीन है, अपनी पहचान है और ऑल टाइम कहते हैं ऑल वेदर वो संघर्ष करने वाले हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो एक इसका लाभ पप्पू यादव को मिलता है भली और कोई उनकी दबंग छवि और जो भी सब कुछ आजकल तो कहते हैं कि राजनीति में जाति बल, धन बल और बाहुबल इसी यही ना पूंजी है, तो उसमें तो पप्पू यादव सब में धनी दिखते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल जी, जी।
तो कुल मिला जुला कर जो अभी लालू प्रसाद से उन्होंने भेंट की, मुझे लगता है कि उसी का एक हिस्सा है।
हम्म।
अभी जो महागठबंधन में पेच फंसा है, यह भी Kanhaiya Kumar के लिए मुझे लगता है कि राहुल तो इंटरेस्ट लेंगे ही, ले भी रहे हैं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल जी।
और लेकिन अंततः सीपीआई को लेकर एक बात आज जो अभी बात छन के रही, यदि बेगूसराय सीपीआई को नहीं मिलेगा तो फिर आप समझे महागठबंधन में टूट हो जाएगी, सीपीआई बाहर हो जाएगा।
हम्म। जी, जी। हम्म। क्या बात कर रहे हैं, मतलब आप कह रहे हैं कि इतना अड़ गई है सीपीआई कि अगर नहीं मिलेगा तो टूट संभव है।
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ स्वाभाविक रूप, हाँ। देखिए वहाँ शत्रुघ्न सिंह, मैंने आपसे भी चर्चा की है, अपने व्यूअर्स के को बताया हम लोगों ने कि सीपीआई से वहाँ शत्रुघ्न प्रसाद सिंह और अवधेश राय दो प्रमुख नाम हैं।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और अभी जिला की आज ही बैठक हो रही है, वहाँ जिला की कमेटी राज्य कमेटी को भेजेगी या फिर वो राष्ट्रीय कार्यकारिणी से जो एक सिस्टम बना हुआ है सीपीआई में।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो आज जो राज्य सचिव हैं अभी रामनरेश पांडे इसी प्रोसेस को कर रहे हैं और एक दो दिन में वो पहली पहला चरण में है भी नहीं चुनाव बेगूसराय में।
हम्म। बिल्कुल जी, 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 जी।
आज तो जो चार जिले हैं, चार कंस्टिट्यूएंसी है, उसी में पहले तय होना है, किसी का नाम नहीं आया है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये सुलझ जाएगा मामला। मुझे लगता है कि सीपीआई किसी हाल में नहीं छोड़ेगी बेगूसराय, और बेगूसराय यदि नहीं मिलने की स्थिति हुई तो फिर पाँच सात आठ सीट लड़ेगी सीपीआई।
हम्म। जी। हम्म हम्म। अच्छा, मतलब कि अगर ऐसे नहीं माने लालू जी तो फिर ऐसे मानना पड़ेगा, बात मनवा कर रहेगी सीपीआई।
हाँ हाँ हाँ, तो हमको लगता है कि ये नहीं तो देखिए bihar में इस महागठबंधन को फिर एक झटका nitish kumar से लग चुका है, तो सीपीआई से हटने का मतलब है राष्ट्रीय स्तर पर।
हम्म। जी। बिल्कुल।
फिर इंडिया गठबंधन में एक और अब क्या वामदल अलग हो जाएगा bihar में से ही होती, तो मुझे लगता है कि अंततः Congress को ही समझनी होगी, Congress को ही बैकफुट पर आना होगा बेगूसराय को लेकर।
हम्म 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 हम्म। हम्म।
और Kanhaiya Kumar के लिए जो अभी Congress चाहती है कि Kanhaiya Kumar को बेगूसराय मिले, शायद मिलने से रहा।
हम्म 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 हम्म। मिलने से रहा।
एक सीट और है वो अब वो कि वो मुंगेर भी लड़ाने की चर्चा हुई कि फिर तो क्या Kanhaiya Kumar मुंगेर लड़ेंगे।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा जी।
अब वो इंतज़ार कर लीजिए पेच कैसे सुलझाते हैं, लेकिन कुल मिला जुला कार्य स्थिति।
इंतजार करना होगा। जी जी जी।
अब वो सी एक चर्चा अपने अपने व्यूअर्स को हम लोगों ने बताया था कि सीपीएम जो है वो महाराजगंज वहाँ सत्येंद्र यादव उनके कैंडिडेट हो सकते हैं, लेकिन वहाँ अब जो अभी चर्चा है, अभी जो भरोसे की जानकारी है कि लालू प्रसाद वहाँ प्रभुनाथ सिंह के परिवार से ही रणधीर सिंह को वहाँ टिकट मिलने जा रहा है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। टिकट दे सकते हैं। हम्म।
वो इसलिए कि महाराजगंज और फिर छपरा, छपरा से यदि अब वहाँ रोहिणी हो रही हैं तो एक सामाजिक समीकरण ठाकुरों का और यादवों का, तो यदुवंशी और रघुवंशी का एक सामाजिक समीकरण को साधने के लिए लालू प्रसाद तो माहिर न है इसमें, तो वो उस हिसाब से वो हमें लगता है कि वहाँ पहले तो वहाँ टुन्ना पांडे भी दावेदार थे, तो अब बात वहाँ प्रभुनाथ सिंह के ही परिवार में जो प्रभुनाथ सिंह भी कभी महाराजगंज से रहे हैं, तो वो सीट इस रूप में रणधीर सिंह को मिलने की बात हो रही है।
हम्म। रोहिणी आचार्य जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल हाँ। जी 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 जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हो सकती है, मिल सकती है। जी जी जी।
कुल यही पेच एक जो था।
यही पेच है। लेकिन यहाँ पर एक और सवाल है अरुण जी, सवाल ये है कि आपने साफ कहा कि बेगूसराय इस वक्त हॉट सीट बनी हुई है और बेगूसराय को लेकर इधर Congress भी अड़ गई है, इधर सीपीआई भी अड़ गई है और लालू जी भी अड़े हुए हैं। और अगर यहाँ पर मामला सुलझता नहीं है तो मामला बिगड़ सकता है, महागठबंधन में टूट भी हो सकती है।
देखिए, मैंने आपसे पहले भी कहा है कि कोई बतासा के लिए मंदिर तोड़ेगा।
जी। हम्म हम्म।
अभी कोई एक सीट के लिए बेगूसराय नहीं बनेगी तो बेगूसराय फिर वो Congress चिंता करे। Kanhaiya Kumar का तो अभी कहिए कि Congress में तो बड़ा कद बढ़ न गया है।
हम्म हम्म बिल्कुल जी।
आपको याद होगा वो एक प्रवक्ता थे यूपी के साधु संत जिसको कहते हैं, और वो इसी को टारगेट करते हुए Kanhaiya Kumar को ही कि अब तो राहुल के इर्द गिर्द जो लोग हैं सलाहकार मंडली में ऐसे लोग हैं, तो Kanhaiya Kumar को लेकर Congress की प्रतिष्ठा तो सचमुच दाव पर लगी है कि अब कहाँ से करेंगे, अब यहाँ नहीं करें तो दिल्ली में कहाँ करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म। जी जी जी। हम्म। हम्म। दाव पर लगी हुई है। हम्म।
अब एक सवाल
हम्म। और माले भी अड़ा हुआ है पांच सीटों को लेकर।
<coughs> नहीं नहीं, माले के लिए आज अभी तक की जो चर्चा है उसमें वो दो सीट पर बात बन गई है और वो अरब अड़ने वाली बात अब नहीं है, न अड़ने वाली है न लड़ने वाली है, आप समझे, और न टूटने वाली है।
जी। हम्म। नहीं है। हाँ, ना ही टूटने वाली है।
टूटने वाला एक मिजाज सिर्फ मैंने आपको सीपीआई को बताया कि यदि बेगूसराय नहीं, bihar का लेनिनग्राद यदि नहीं मिले सीपीआई, तो सीपीआई फिर करेगी क्या?
अच्छा। सीपीआई हम्म। नहीं मिला, हाँ, करेगी क्या?
तो सीपीआई फिर वही है कि चार पांच सीट जो तैयारी है इस मूड में है अभी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन ये सब कुछ होने नहीं जा रहा है।
हम्म
ये तो मैंने पार्टी के जो सीपीआई का यहाँ नेतृत्व है उसका मिजाज मैंने आपको बताया है।
हम्म मिजाज बताया जी,
अब ये कुछ होगा तो ये तस्वीर यही होगी और मुझे लगता है कि साफ हो जाएगी एक दो दिन में।
वो साफ हो जाएगी जी। हम्म हम्म
अब तो फर्स्ट फेज में जो कैंडिडेट की घोषणा होनी है वो तो होकर रहेगी, और महागठबंधन में जो कुछ सीट को लेकर जो पेंच है वो यही है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, हम ये भी आपसे जानना चाहेंगे, अभी हम लोगों ने जिक्र किया था pappu yadav का, लेकिन pappu yadav को लेकर अब भी एक सस्पेंस बना हुआ है अरुण जी। पॉलिटिकल कॉरिडोर्स में अब कई तरह की चर्चाएं बीती रात से हो रही है। कहा जा रहा है कि pappu yadav अपनी पार्टी का विलय कर सकते हैं RJD में। एक खबर ये भी आ रही है कि राजद के टिकट पर pappu yadav चुनाव लड़ सकते हैं। एक खबर ये भी आ रही है कि Congress के टिकट पर pappu yadav चुनाव लड़ सकते हैं। तो क्या करेंगे pappu yadav, हम आपसे जानना चाहते हैं।
नहीं, ये pappu yadav क्या करेंगे तो pappu yadav ही बता सकते हैं नहीं, ये महागठबंधन में वो रहेंगे।
जी, लेकिन अंदर की जानकारी क्या?
अब देखिए, pappu yadav की पत्नी तो अभी राज्यसभा का
हम्म विलय करेंगे, राजद के टिकट पर लड़ेंगे, Congress के टिकट पर लड़ेंगे?
नहीं नहीं, ऐसी कोई शर्त तो मुझे अभी जानकारी नहीं मिली है। अब pappu yadav अपनी पार्टी का चर्चा कभी होती थी कि अपनी पार्टी का Congress में विलय करेंगे, कभी उनके तो प्रदेश अध्यक्ष तक बनने की बात होती थी।
जी। हम्म हम्म हम्म
ये pappu yadav की पार्टी है आज, और वो उनकी धर्मपत्नी एम पी हैं, राज्यसभा की मेंबर हैं, तो अलग पार्टी भी रहेगी तो इस महागठबंधन में रहेंगे।
हम्म रंजीत रंजन जी।
अब तो है ना कई महागठबंधन में और कई दल हैं, तो उसमें यदि pappu yadav की पार्टी भी यदि रहती है तो अभी तो लालू जी को तय करना है।
हम्म बिल्कुल जी। हम्म
महागठबंधन के उम्मीदवार होंगे pappu yadav, फिलहाल ये पक्का है।
ये पक्का
अब उनका पार्टी का विलय Congress से क्यों होगा? Congress तो मुझे नहीं लगता है कि कोई हाँ
नहीं, Congress से विलय नहीं, राजद से विलय की चर्चा हो रही है और कहा जा रहा है कि या तो Congress की टिकट पर या फिर राजद की टिकट पर pappu yadav चुनाव लड़ सकते जी।
क्यों? देखिए, जब अब मिल गए दोनों, अब अभिभावक तुल, पिता तुल, भाई सब कुछ हो गया है।
हम्म हम्म
अब ये शर्त कुछ कहाँ से ये सब बात उपजेगी?
हम्म
तो हम आपका क्यास है, लेकिन वो पार्टी का विलय तो अभी तो <laughs> टिकट लेना है, चुनावी जंग में जाना है, उसके <coughs> पहले ही विलय और ये सब बात हुआ है।
हम्म बिल्कुल। हम्म
लालू जी कभी कभी इस तरह का, आपको याद है शरद यादव को उन्होंने अपने हाँ, अपने ने आप पार्टी के रहते भी अपने कहीं अपने समूल पर लड़वाया था।
विलय करवा लिया, हो गया विलय जी। हम्म
अब pappu yadav तो राजद के एमपी रहते भी वो बगावत भी किए, लगातार लड़ते भी रहे, एक तरफ लालू जी के प्रति श्रद्धा प्रेम भी दिखाते रहे, उसमें उत्तराधिकारी वाली बात थी।
बिल्कुल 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 जी। हम्म हम्म हम्म
तो वो जब तेजस्वी यादव को लॉन्च किए जा रहे थे तब उनकी अपनी एक शिकायत थी, फरियाद थी और जो भी कुछ कहा, लेकिन अब तो सब बीते दिनों की बात हो गई।
हम्म हम्म बिल्कुल जी जी जी। हम्म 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 पिता तुल्य भाई जी जी
कल रात जो डेवलपमेंट है कि देर रात मिले लालू प्रसाद से, का आशीर्वाद लिया और आप जिसको आप अभिभावक तुल्य, पिता तुल्य कह रहे हैं, तेजस्वी को भाई बता रहे हैं, तो अब तो इस राजनीति को संभालने की भी तो जिम्मेवारी Pappu yadav को है और उसके साथ चलने का है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म।
तो ये विलय विलय बात जो है ना, तो वो ये इस तरह का डिसीजन पप्पू करेंगे या तो वही बता सकते हैं, कोई शर्त नहीं है ऐसी।
हम्म हम्म। वही बता सकते हैं, जी। जी।
महागठबंधन के कैंडिडेट होंगे ये तय है।
ये तय है। एक आखिरी सवाल है अरुण जी, कहा तो ये भी जा रहा है कि आज शाम महागठबंधन एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही है और इसमें सीट शेयरिंग का ऐलान हो सकता है, तो उससे पहले हम आपसे जानना चाहते हैं कि अंदर की जानकारी क्या आ रही है, किसके खाते में कितनी सीटें जाने वाली हैं?
देखिए, सीट शेयरिंग में तो एनडीए की भी आज सूची आ सकती है, उसकी बीजेपी की तीसरी बैठक हुई कल और अब उसकी तीसरी सूची भी बीजेपी की आएगी, तो अब तो सत्रह सीट वाला भी ऑलमोस्ट फाइनल हो गया है।
हम्म। जी।
लेकिन अभी भी है वहाँ के दो तीन लोग, फिर एक तो रमा देवी का टिकट कट चुका है, दो तीन और चर्चा है वहाँ, किसी का कट सकता है कि नहीं कट सकता है।
कर चुका है। कौन कौन? जी जी। किस किस की चर्चा हो रही है?
अब वो देखिए, अभी दो चर्चा है, उसमें एक चर्चा है बक्सर की, अश्विनी चौबे की चर्चा है कि वहाँ कट सकता है, फिर patna साहिब की चर्चा है, हाँ चर्चा है।
अश्विनी चौबे। हम्म हम्म हम्म। हम्म। रविशंकर की भी चर्चा है कि कट सकता है।
तो अभी दो तीन ऐसी सीटें हैं जहां अभी चर्चा है कि कट सकता है, लेकिन सीटिंग गेटिंग भी हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जब गिरिराज सिंह को भी टिकट मिलने जा रहा है, ये ऐसी चर्चा है, तो फिर अश्विनी चौबे को मिल जाएगा, वहाँ बहुत कुछ ही नहीं है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
लेकिन अब फिर आ जाने दीजिए, सूची तो सामने आ जाएगी, उसमें जहानाबाद का भी क्लियर हो जाएगा कि आखिर nitish kumar ने क्या फैसला किया, वहाँ राहुल शर्मा होंगे कैंडिडेट कि खुद चंद्र सिटिंग एमपी हैं, उनके सुपुत्र होंगे, तो कुल मिला जुला कर उसकी भी तस्वीर सामने आ जाएगी।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म हम्म। ठीक है, लेकिन महागठबंधन में।
महागठबंधन में भी आज हमें लगता है कि सीट शेयरिंग का वो सीपीआई को तो जब बात हो जाएगी कि बेगूसराय मिलना है, सीट शेयरिंग का ऐलान तो आज हो ही जाना है।
हम्म। हम्म हम्म। राजद कितने सीटों पर?
ये राजद आज भी तो सत्ताईस अट्ठाईस सीट जो अभी है ना, अट्ठाईस के अब तो अब अट्ठाईस से तीस हो जाएगा जब इधर यहाँ अब पाँच छः पर यदि Congress सिमटेगी तो तीन सीट पर वामदल लड़ेगा।
अट्ठाईस सीट जी। हम्म हम्म। तीस हो जाएगा। जी जी जी। हाँ।
और एक अभी भी जो चर्चा है फाइनल नहीं है, जो मैंने आपसे कई बार कहा है कि मुकेश सहनी तो उधर पिछड़ गए, अब उनकी लाचारी है इधर लड़ने की, इधर आने की यदि बात बन गई, कटिहार उनके लिए सीटें सीट यदि सुलभ हो गई तो एक सीट इधर आ जाएंगे, तो और सब तो इन लोगों को यही है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी।
इसलिए मुझे लगता है कि सीट शेयरिंग का आज ऐलान इधर भी हो जाएगा।
हम्म। ऐलान हो जाएगा जी। मतलब आपको लग रहा है कि तीस सीटों पर राजद लड़ने जा रही है?
और हाँ, अट्ठाईस तीस सीट तो बिल्कुल, अब तीस सीट उसकी संख्या।
जी। तीस राजद, पांच Congress.
Congress को Congress को नौ मिलने से रहा, पाँच छः।
पाँच छः, पाँच छः। तो पाँच छः मतलब अगर थर्टी फाइव अगर हम पाँच ही मानते हैं तो थर्टी फाइव तो ऐसे ही हो गई, बची पांच सीटें। तो पांच सीटें में लेफ्ट को सिमट सिमटने की कोशिश की जाएगी।
अब पाँच में लेफ्ट तो अब तीन ही बात हो रही थी, दो माले और एक सीपीआई।
जी जी जी।
अब तो सीपीएम के लिए जो महाराजगंज सीट है, जैसा अभी आपने बताया, हमने आपको जानकारी दी कि अब वहाँ चर्चा है कि वो प्रभुनाथ सिंह के सुपुत्र राणा वो रणधीर सिंह लड़ेंगे तो फिर कहाँ अब इसको बचता है।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो वो राजद यहाँ देखिए ड्राइविंग सीट पर ही ड्राइव उसकी गाड़ी भी है, वो राजद की ही सवारी है जिस पर सबको पार लगनी है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
वोट तो उसी के पास है ना, किसके पास और है।
जी। बिल्कुल।
ठीक है, वाम दल का एक अपना जनाधार है, संगठन है, उसमें माले का थोड़ा अपर हैंड है, हाँ विधायक भी ज़्यादा है नहीं, उसका एक संगठन है आज भी bihar में।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, विधायक ज्यादा है। हम्म। हम्म।
वाम दलों में तो माले का ही की मजबूती थी, तभी तो बारह सीटें आई थी, अभी ग्यारह एमएलए हैं, तो इसलिए माले दावेदारी भी उसी हिसाब से कर कर रहा था।
अपर हैंड है जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन अब अंततः तो बात बनी, एक सीट तो मिल गई है ना काउंसिल में।
हम्म हम्म हम्म। जी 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 बिल्कुल।
हाँ, एक और चर्चा हुई वहाँ की माले के, अब वहाँ फिर राजू यादव को, मीना तिवारी को शायद वहाँ भी जो चर्चा थी ना, तो आरा से अब वो राजू यादव हों या फिर एक किसी कुशवाहा की भी चर्चा थी वहाँ कि उनका नाम हो, और वहाँ नहीं, वहाँ तो राजा राम सिंह उनके काराकाट से कैंडिडेट होंगे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी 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 जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी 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 जी।
यहाँ राजू यादव की चर्चा है या मीना तिवारी की चर्चा है।
हम्म हम्म।
एक और सुदामा प्रसाद है, तो सुदामा प्रसाद में या राजू यादव में, मीना तिवारी को यहाँ भी शायद माले से नहीं दिख रही है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। टिकट मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है। तो मतलब शाम तक का इंतजार, शाम तक का इंतजार और करना होगा और उसके बाद महागठबंधन में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा ये भी क्लियर हो जाएगा।
तो अभी अपडेट तो हाँ हाँ सब क्लियर हो जाएगा।
तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।